Hello guys, स्वागत है आपका Rishh on Fire की एक और नई वीडियो में, जिसमें कि हम बात करने वाले हैं जावा पेराक की EMI details के बारे में। तो सबसे पहले On road price की बात करें तो दिल्ली के अंदर इस बाइक की On road price है 2,24,975 रुपये। Rate of interest हमने यहाँ पे 12.5% ले लिया है, जो कि थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है। बात करते हैं Down Payment की, तो Down Payment हम जो है यहाँ पे 45,000 रुपये कर देते हैं, यानी कि जो है 20% हो गया लगभग लगभग On road price का। तो अगर आप 45,000 रुपये की Down Payment देते हो और 3 महीने के लिए इसको जो है EMI पे लेते हो तो आपको हर महीने 61,246 रुपये की इंस्टॉलमेंट देनी पड़ेगी। और आप लेते हो 6 महीने के लिए तो आपको 31,099 रुपये की इंस्टॉलमेंट हर महीने देनी पड़ेगी। जबकि अगर आप लेते हो 9 महीने के लिए तो आपको 21,053 रुपये की इंस्टॉलमेंट जो है देनी पड़ेगी। 12 महीने के लिए यानी कि एक साल के लिए 16,033 रुपये की इंस्टॉलमेंट, 15 महीने के लिए 13,022 रुपये की इंस्टॉलमेंट जो हर महीने देनी पड़ेगी। 18 महीने के लिए 11,017 रुपये, 21 महीने के लिए 9,586 रुपये, 24 महीने के लिए 8,514 रुपये, 27 महीने के लिए 7,681 रुपये की इंस्टॉलमेंट देनी पड़ेगी। 30 महीने के लिए आपको 7,016 रुपये की इंस्टॉलमेंट जो है हर मंथ देनी पड़ेगी। जबकि अगर आप लेते हो 33 महीने के लिए तो आपको हर महीने 6,473 रुपये की इंस्टॉलमेंट देनी पड़ेगी। 36 महीने के लिए 6,021 रुपये की इंस्टॉलमेंट, 39 महीने के लिए 5,639 रुपये की इंस्टॉलमेंट, 42 महीने के लिए अगर आप लेते हो तो आपको 5,313 रुपये की इंस्टॉलमेंट देनी पड़ेगी। 45 महीने के लिए 5,030 रुपये की इंस्टॉलमेंट, 48 महीने के लिए यानी कि आप लेते हो 4 साल के लिए तो आपको 4,784 रुपये की इंस्टॉलमेंट हर महीने जो है वो जाएगी आपके। 51 महीने के लिए 4,567 की इंस्टॉलमेंट जाएगी। 54 महीने के लिए 4,375 रुपये की इंस्टॉलमेंट, 57 महीने के लिए 4,203 रुपये। जबकि अगर आप लेते हो 5 साल के लिए यानी कि 60 महीने के लिए तो आपको हर महीने 4,049 रुपये की इंस्टॉलमेंट जो है देनी पड़ेगी। तो यहाँ पे आप क्लियरली जो है जावा पेराक के EMI chart को देख सकते हो कि On road price ये आ रही थी, Down Payment हमने 45,000 कर दिया और मंथली चार्ट हमारा जो है यहाँ पे रेडी हो चुका है, जिसमें कि आप क्लियरली देख सकते हो कि जैसे जैसे लोन का हम पीरियड बढ़ाते जा रहे हैं वैसे वैसे मंथली इंस्टॉलमेंट जो हमारी कम होती जा रही है। बट इसका मतलब ये नहीं कि हाँ हमें लंबे टाइम के लिए लोन लेना है, क्योंकि आप जितने ज़्यादा लंबे टाइम के लिए EMI मतलब भरोगे, अगर आप मतलब 3 महीने में देख रहे हो तो आप यहाँ पे देखोगे कि 3 महीने की तुलना में 60 महीने में इंस्टॉलमेंट जो है काफ़ी कम हो चुकी है। बट ऐसा हमें नहीं करना है, क्योंकि जितना लंबे टाइम के लिए आप जो है लोन लोगे उतना ज़्यादा जो आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा। तो कम से कम टाइम के लिए लो। I hope कि आपको जो आपकी ज़रूरत के हिसाब से जानकारी मिल गई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो कर देना इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल कर देना सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।